आदा बच्चो आज हमारा जो मौजू है आज का सबक जो है वो है शहद की मक्खी यानि शहद की मक्खी के बारे में आज हमें पढ़ना है ये एक दिल्चस्प सबक है जो हम आज पढ़ने जा रहे हैं और ये सबक जो है ये दरसल आप बीती है आप भी ती यहनी शहद की मकी खुदी अपने बारे में बात कर रही है कि किस तरह से हम छहता बनाते हैं, छहते में कौन-कौन होता है, किसका काम है, अंडे देना, कितने मादा मकीयां क्या काम होता है, नर मकीयों का क्या काम होता है, किस तरह से हम शहद बनाते हैं, कैसे हम का उन्वान है शहद की मक्की, मैं हूँ तो बहुत छोटी लेकिन हूँ चीज बड़े काम की, काम काम और बस काम, इसे लिए इतना मीठा और इतना मुफीद शहद पैदा होता है, लोग मुझे पसंद करें या न करें, लेकिन मेरे शहद को सभी पसंद करते हैं, आकर क्यों न शहद का एक कत्रा बना है, यह शहद की मक्की जो है, चोटी सी है, और शहद का जो च्छता होता है, सबसे महले मैं यह बात बताओंगी आपको, कि उसमें तीन तरह की मक्कीया होती है, एक होता है नर मक्कीया, उसके बाद मादा मक्कीया और रानी मक्की, रानी मक्कीया नही काम काज नहीं होता लेकिन मादा मक्यां जो होती है वही बड़ी काम काज की होती है उनका काम होता है फूलों से रस लाना गुल्जर जिसे कहते हैं वो लाना फिर वहां च्छते में जो कुछ मक्यां बाहर जाती है काम करने के लिए कुछ घर में रहती है और जो रानी मक्या हो काम होता है अंडे देना उसके बाद शहद बनाना उन अंडों से जो चोटे-छोटे नाव्जाइद बचे होते हैं उनकी देखबाल यह भी नर्म 59 किया ही मादामक्रिया ही करते है नर्मक्रिया किया कोई झाद नहीं करती है तो मैं तो हूँ बहुत चोटी लेकिन चीज बड़े काम की ये खुदी मैंने कहा ना ये आप भी तिया ने अपनी कहानी खुदी बयान कर रही है कि मैं हूँ लेकिन बहुत चोटी लेकिन अगर चोटी हूँ लेकिन मैं बड़े काम की हूँ काम काम और बस काम इसलिए इतना मीठा सिर्फ दिन रात काम काम करती हूँ इसलिए इतना मीठा और इतना मुफीद मुफीद हो गया फाइदे मंद शहद पाइदा होता है लोग मुझे पसंद करें या न करें लेकिन मेरे शहद क्योंकि शहद जो है बहुत ही मुफीद है सहत के लिए खास तोर पे सर्मा के मौसम में कश्मीर में कि मैं बात करूँ यहां काफी सर्मा जाड़ा जिसे कहते हैं जाड़े में अक्सर लोग अक्सर आप खरों में देखते हो शहद सुबा के वक्त शहद का इस्तिमाल किया जाता है छोटे बच्चों को पाने में दिया जाता है या बड़े सबी लोग इसको शहद को पसंद करते हैं क्यों? क्योंकि यह बहुत ही फादे मंद है सहत के लिए बहुत ही मुफीद है और इसका कुछ जिकर कुरान शरीफ में भी है कि सहत शहद जो है यह बहुत फादे मंद कारामद चीज है तो शहद के एक आकर क्यों नहो पसंद क्योंकि शहद के एक कत्रे के लिए मुझे बहुत बार फूलों से रस लेना पड़ता है यह ऐसे आसां काम नहीं होता है कि बस मक्खी गई शहद की मुझे दो मिनट वहाँ बैटी वहाँ से लिए नहीं इसको बार बार वहाँ जाना पड़ता है बार बार दो तीन सा फूलों का रस जमा करके बार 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 वहाँ से इरद इरद गूती रहती है तब जाके शहद का एक कत्रा बनता है यानि कि जो हम लोग शहद खाते है कितनी मशकत कितनी मुश्किलों से यह जो शहद की मक्य है किस तरह यह तयार करती है यह इस में भी कुद्रत की कारीगरी ही है लो लो मैं सिर्फ महमे करने लगी बहला मैं अकेली किस काम की मेरे साथ मेरी पूरी बस्ती है हम एक दूसरे के साथ रहती है सेक्डों हजारों की तैदाद में हमारी इस बस्ती में तीन तरह जैसे मैंने आपको पहले ही बताया जो शहद की शहद का च्छता बस्ती का मतलब हो गया च्छता जो इनका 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 कौन सा है वो च्छता ही है तो इसमें तीन तरह की मक्या होती है कौन कौन सी मलका जिसे रानी कहा कुईन जो इनकी मा कहलाती है नर्मक्या और काम करने वाली यानि मादा मक्या यानि मेल और फिमेल मैं काम करने वाली मक्ही अब जो ये अब आप बीती जो आ हम लोग पढ़ रहे हैं सुन रहे हैं ये कौन सी है काम करने वाली मक्ही याने के मादा मक्ही अपनी आप बीती बता रही है अपनी कहानिया में सुना रही मलका हमारी मा है इसका हम इसका बड़ा ख्यार रखती है इसे खास किसम की गज़ा खिलाती है मलका का काम सिर्फ अंडे देने का जैसे मैंने पहले ही समझा आपको कि ये जो मलका होती है ये इनकी मा की तरह होती है और ये जो इसका होता है ये छोटी मक्या तो छोटी होती है श इसी लिए, क्योंकि ये रानी मक्ही कहलाती है, और इसका काम होता है, सिर्फ और सिर्फ अंडे देना, लेकिन जो ये मादा मक्हीया होती है, ये इसका खया रखती है, इस रानी मक्ही का, इस मलिका का, इस मा का, इसका खास किसम कागजा इसको खिलाती है, वो दिन में पंदरह 100 अंडे देती है, क्या हम लोग, हम लोग को imagine निसान कर सकता है, कि यह चोटी सी मक्य जो है, कितने अंडे, 1500 अंडे यह एक दिन में देती है, इसलिए इसका जिस्म दूसरी मक्यों से थोड़ा बड़ा और लंबा होता है, यही वज़ा है कि इसका जिसम जो है जो बागी मक्या होती है उन से थोड़ा बड़ा और लंबा होता है इसके जब्रूं के दांट बहुत तेज होते हैं जो इसके जाह होते हैं जो दांट वो काफी तेज होते हैं लेकिन इसके बच्चों के दांट होते ही नहीं मिलका की उमर हमसे ज्यादा लंबी होती है यानि ये दो या तीन साल तक जिन्दा रह सकती है काम करने वाली मक्या मेरी बहने है चुकि ये शहद की मक्य जो है अपनी आबीती बता रही है हमें तो ये काम करने वाली मतलब है जो घर में इस यानि इस बस्ती में इस च्छते में जो काम करने वाली मक्यां ये होती है ना इनुने तक्सीम किया होता है कुछ मक्यां बाहर से फूलों से रस लेके आती है कुछ मक्यां जो इस च्छते में दूसरे काम काच करती है इस बस्ती को बस्ती में हमारी तैदाद सबसे ज़्यादा होती है यानि कि मादा मक्यों की मिलका तो एक ही होती है लेकिन मादा मक्यों बहुत ज़्यादा तैदाद में होती है नर मक्यों बहुत कम यह नहीं मेल मक्यों काम ही होती है गर बनाना अब ये इन मादा मक्यों का जो ये कहरें कि ये मेरी बहने होती है ये जो गर में बैठके गर का काम करती है क्या गर बनाना और इसको ठीक ठाक रखना हमारी जिमेदारी है हम अपना च्छता बड़ी कारीगरी से बनाती है हमारे अंदर एक मूम बड़ी कारीगरी से बड़ी महारत से यह अपना चटा बनाती, कैसे इनके अंदर एक मूम जैसा मादा होता है, जिसे लुाब कहते हैं उसकी सूरत में मूझ से निकाल लेती है, यह इस लुआब को अपने मूझ से बाहर निकालती है, इसी से हमारा चटा तैया, इसी से इन मक्यों का च्छता तयार होता, वो मॉम जैसा होता है, बिल्कुल वैक्स जैसा, इस च्छते में चोटे-चोटे खाने बनाए जाते हैं, अब ये च्छते कौन बनाता है, यही मादा मक्या, इस च्छते में चोटे-चोटे खाने बनाती हैं, इन में हम शहर जमा करती पिर जो बहर वाली काम वाली मक्या होती हैं, वहां से वो गुल्जर जो फूलों से रस होता है, उन्फूर जहत जमा करती है, इन्ही खानों मेरे बहने कुछ बहने मीठी नड़नी और नावजाइद मक्यों को पालती है, चुंकि जो मलिका ने जो रानी ने जो उनकी माने अंडे दिये होते हैं, फिर उन अंडू से जो छोटे छोटी मक्यां, जिलारवा कहते हैं, वो निकलती है, मादाम मक्यागर में बैठी वी उनको पालती है, इन नवजाएद को गलज़र चाहिए, इन नवजाएदों के लिए गलज़र होना चाहिए, नहीं के पूलों का «गुर्दा जिसे कहते हैं», पूलों का रस कहते हैं, तो जो पूल बागू मैं फूलूँ पे बैठती है वहाँ से पूलों का रस और घुल्जर लेकर आती है रादी मा यानि हमारी मिलका तो बस अंडे देती है जो बैसे पहले भी बताया रादी मा का सिर्फ और सिर्फ काम होता है अंडे देना अंडू के सीखने के लिए मुनासिब गर्मी चाहिए हम इसका इंतिजाम भी करती है और आप इन अंडू को सीखने के लिए इन अंडू को गर्मा हट देने के लिए ताकि उनसे ये मक्यां बाहर निकलाए तो उसके लिए क्या होता है उसके लिए एक मुनासिब हो गया बैलंस यानि कि नज्यादा गर्मी नज्यादा थंड बिलकि एक मुनासिब टेम्परेचर जिसे कहते हैं दर जरहरारत जरूरत होता है हम इसकाएंगी और उस चीज़ को ख्याल को रखती है यही नमादा मक्या अगर च्छता किसी वज़ा से ज्यादा गर्म हो जाए तो हम परों के पंखे जुला जुला कर ठंड़क पहुचा दी इनको लगता है कि कभी कभी अगर ऐसा होता है कि यह च्छता जो है इसमें काफी गर्मी आ गई है तो इन मक्यों को इतना पता लग जाता कि यह काफी यहां गर्मी है तो अपने पंखे जो होते हैं आप लोग ने पंखे मीन के पार जो होते हैं उनको जुला जुला कर यानि कि हिला हिला कर ऐसे ऐसे करके वह उसको थंड़क पहुचाती है तीन दिन के उसी को कहते हैं लारवा वो निकल आते हैं इन हे दिन में कई बार खिलाना पड़ता है जब तक उनके पर निकल आते हैं दिन में बहुत दफ़ा उनको गुलजर यानि कि ये बहुत मुश्किल का काम बहुत जिसे कहते हैं जो दो जहत बहुत मुश्किल से आप मतलब अपना का करती है और वो गुल्जर लेके आती है क्योंकि उनको दिन में दो तीन दफ़ा खिलाना उन्ना वजाएद बच्चों को जो लारवा होते हैं उनको खिलाना होता है ताके उनके पर निकल आए पहले तीन हफ़तों तक हम काम है बहुत मस्रूफ रखी है यही वजा है जब अंड रहत रहती है बहुत बुजी रहती है बहुत मशबूर रहती है गर को साफ रखना रानी पर किया इसे अब क्या काम होता है सबसे पहले गर को साफ रखना, रानी मा जो इनकी मलका होती है, औरना, निनी मक्या जो ये नवजाइद मक्या होती है, उनका ख्याल रखना, उनको खिलाना, दरजहरात को एतिदाल, बैलन्स, जिसे यानि नज़्यादा गर्म, नज़्यादा ठंड, उसमें रखना, फूलों क रस होता है, उनको जो वहाँ पानी होता है, उसको भाप की सूरत में खारिज करना, ताकि वो घाड़ा शहद बन जाएए, सिदे ही नहीं उन्होंने रस लाया, पूलों से तो बहुन बार गादा है, नहीं, उसमें से जो पानी होता है, यानि वहाँ वो गर्माहट पहुचा देते हैं उसको, जब गर्मी आ जाती है वहाँ उस रस में जो उसका पानी हो जाता है, इसी दी सी पात है, जब हम पानी को अबालते हैं वो भाप की सूरत में उट जाता है, तो इसी तरह से यहाँ पे भी यह क्या करते हैं, यह जो रस लाती है, फिर उसके बाद उसमें गर गर्मे पहुनचाती है जब गर्मी इसको काफी हद तक पहुनजाती है उससे भाप यह रस जो होता पूल का उसे जो पानी का पोर्षन होता पानी का हिस्सा जो होता व बाहर निकल आता है और वह वहां गाडा जो फैस नहीं बन जाता है और इस तरह दूसरे जिम्मदार जिसे हम ये फुरसती मिलना ही मिलती यानि ये जो दो तीन हफ़ते का काम होता है जिसमें इसने का का हम लोग काफी मशगूर रहते हैं मस्रूफ रहते हैं यही होता है कि कितना सारा काम इनको करना पड़ता है इसके साथ साथ ही हम बस्ती की हिफाज़त भी करती और बाहर फूलों मेंसे रस चम करकर करके ले आती है और इसके साथ साथ बस्ती का ख्याल है यानि कोई इसको किसी भी तरह से यानि हिफाज़त मीन इस बस्ती की हिफाज़त भी करती यानि बस्ती की का ख्याल कि कोई इसको तकलीफ न पहुँचाए कोई दुश्मन इसको तकलीफ न पहुँचाए कोई दुश्मन इस च्छते को खराब न कर दे या किसी किसम का नुकसान न पहुँचाए और बाहर फूमों से रस जमा करके ले आती है, और बाहर जो बाग होते हैं, वहाँ पूल तो सिधी सी बात है, बाग तो फूमों से होता है, तो वहाँ से वो लेकर रस ले आती है ये रास हम च्छते में रहने वाली बहने के हवाले करते हैं रहने वाली बहने कौन सी यानि इनकी दूस जो आदे गर में रहती है इस च्छते में आदे बाहर जाती है आदी मक्या जो बाहर जाती वो उनका काम होता है सिर्फ फूल उसे रस लेना फूल उसे गुल जर्ला ले आना लेकिन जो अंदर का काम होता है वो वाली मादा मक्या ही होते जो इस रस को संभालती है मलिका का खयाल रखती है नवजाइद बच्चु का ख्याल रखती है मिलका को खास किसम का अगजा खिलाती है घर को साफ रखती है घर बनाती है यानि उनका उन पे काफी ज़्यादा लोड होता है काफी ज़्यादा बोज़ होता है काम का तो वो ये करती है वो गरेलू मक्या है यानि कि जो घर में बैठे काम करती है रस को खानों में संभाल कर रखते हैं और उसे शहद में तब्दील करती है शहद जब पूरी तरह पक जाता तो उस पर मूम की परत चड़ मूम की परत कुछ सा यानि कि लौब जो उनके मूँ से होता है जो पहले हमने पड़ा वही परत वही लेयर चड़ा कर से बंद कर देती है इस तरह हम सर्द्यूं के लिए गज़ा बचा के रखती है अब है यह होगा अभी तक हमने जो पड़ा मलिका का काम और मादा मक्यों का काम अब जो है नर्मक्यां मेल मक्यां वो क्या करती है बस नहीं मैं रहने वाली तिसी किसम की तो बात तो बताना ही बूल गई वैसे वो बूल जाने के ही लायक है ये नर्मक्या है बिलकुल निकमियो ना कर जैसे मैंने पहले आपको बताया कि नर्मक्या जो होती है वो कोई काम नहीं करती है बस वो बच्छते में होती है, उनका कोई काम होता है नहीं, खुद अपना पेट भी नहीं पालती, यहां तक जो उनको अग्ज़ा चाहे वो भी वो खुद नहीं करती, बिल्कि यहीं मादा मक्या उनको बाहर से लेके आती है, हम ही उन्हें खिलाती है, हम मेहनत करती है, और य वो खुनर ही नहीं होता, कि वो रस चूसे, कहां से चूसे फूलों से, ना रस रखने की थेली होती है, और ना उनमें रस रखने की थेली, जिस तरह से इन मक्यूं में यह रस चूसती है, तो इनके अंदर ये खुदा की कारीगरी है, कि इनकी बनावट ऐसी कर दी गई है, कि इनके अंदर एक छोटी सी थेली होती है, मादा मक्यूं के अंदर, जब ये चूसती है वो रस, वो सीधे ये थेली में जमा कर देती है, फिर अपने च्छते में जाकर च्छते के खानों में डाल दी है, लेकिन नर्मक्यूं के ये जो नर्मक्या है, इनमें ना रस चूसन क्या होती है ये बड़ी चालाख होती है ये क्या करती है जूही गर्मी का मोसम खतम होता है तो इनको अपने च्छते से बाहर निकालती है बगाती है उनको डंग की बात चड़ गई तो एक राज और बताओं ये डंग हमारी हिफाज़त का भी सामान है अच्छा अभी तो हमने डंक की बात की कि डंक जिसे कांटा कहते हैं जो कांटा चुपता है अक्सर हम कहते हैं कि मकी ने डंक मारा यानि कि कांटा मारा तो ये एक राज और बताओं मैं आपको कि ये डंक हमारी हिफाज़त का सामान है और हमारी मौत का भी हिफाज़त का सामान कैसे और मौत का सामान कै से हम अतनी बदसाद नहीं कि जो कोई सामने आए उसे डंक मारे, हमारा काम नहीं होता है कि बस जो भी आया हम उसको डंक मारे, डंक हम किन्कों मारते हैं, बहला जिसका वस्ता रंग भर रंगे फूलों और मीठी मीठी शाहत से हो, वो बुरा कैसे हो सकती है, मतलब हमारा काम होता है फूलों से, शहद बनाना, मीठी चीज और मुफीद चीज बना, तो हम क्यों किसी को तकलीफ हो चाए, किसी को दुख पो चाए, हम दुश्मन को उसी वक्त डंक मारते हैं जब शदीद ख शदीद हो गया, बहुत जबरदस खत्रा महसूस होता है, तब हम डंक मारते हैं, हम जान पर खेलती हैं, क्यों कि ये डंक मारना असा काम नहीं होता, जब हम इन पर डंक मारते हैं, जान पर खेलना, यानि कि ये महावरा है, जान पर खेलना, यानि अपनी जिन्दगी को खत् कैसे क्योंकि यही हमारी मौत भी है यही डंक मार कर हम लोगों की मौत हो जाती है कैसे होती है हमारा डंक सीधा मगर कांटेदार होता जो हमारा डंक जो होता वो सीधा होता मगर उसमें कांटेदार होता है कांटा दुश्मन के जिसमें अंदर तक चुप जाता है हम इसे निकालने के लिए जोर लगाती है जो ही हम कोशिश करते हैं इसको बाहर निकालने के लिए ये मक्यां जो होती है इस डंग को इस कांटे को बाहर निकालने की कोशिश करती है इससे हमारे अंदर के आज़ा टूर जाते है इससे क्या होता है जो इन मक्यों के अंदर के अइजा जब ये काफी जोर लगाती है चूंकि ये काफी छोटी सी होती है बहुती नर्म होती है ये जब इसको बाहर निकालने की कोश्च करते हैं जो इनके अंदर के अइजा जो होते हैं इन्टरनल पार्ट जो होते हैं इनके अ हमारा हमारी मौत हो जाएगी इसलिए ये डंक तभी मारती जब इनको लगता है कि हमें अब खत्रा है किसी दुश्मन से और वो खत्रा भी जबर्दस खत्रा जब हो रानी मा की तो बात अलग है उसका डंक मुड़ा हुआ मगर काउंटू के बगेर होता है चुंकि रानी मा तो इसका डंक मुड़ा हुआ होता मगर उसमें कांटे नही होते हैं वो एक नहीं कई बार डंक मार सकते हैं इसे उसकी जान को कोई खतरा नहीं होता, आकर रानी जो ठहरी वो कई बार ना कमारती है, लेकिर उसको कोई खतरा नहीं होता क्योंकि वो बड़ी होते है, रानी होती है, बले क्या है, इस जब आ एकी. बला छोड़ो ये दुश्मन डंक और मोत की बाती कुछ और बाती करें चलो छोड़ो अब ये दुश्मन की बाती डंक दुश्मन मोत वगएरा चलो हम कुछ और बाती करें हमारी जिन्दगी बड़ी मुक्तसर मुक्तसर होती है लेकिन हम अपने काम से काम रखती है मुक्तसर हो गया बहुत ही कम कलीर छोटी होती है लेकिन हम अपने काम से काम रख लेकिन ये मक्या जो होती है ये सिर्फ और सिर्फ अपने काम से काम रख दी हम इसमें खुश है वैसे हम रक्स में भी बहुत माहिर है हम बस अपने काम में खुश है दिन रात हम महलत करके ये श कब होती है बात तो कर नहीं सकती नाच कर ही जिसम की हरकतों से अपनी बेहनों को आगा करती है हम बात तो नहीं कर सकती है कि बात बता कर जो च्छते में मक्या होती है इनकी बेहनी कि हम कहां पहुंची क्या नहीं बिल्किन हम रक्स करती है यानि नाच करती है नाच से उनको पता चलता है कि यह जो मक्या है यह इनको आगह करती है इनको वाकफ करती है कि मतलब ख़बर पहुचाती है कि अगर फूलों का बाग च्छते के करीब हो तो हम रस लेकर च्छते के पास एक खास किसम का रक्स करती है ये उन बहनों को ये समझाती है अगर बाग बिलकुल नजदी की हो तो ये उस किसम का रक्स करती है तो उनको पता चलता है कि इनका जो बाग है ये वही से नजदीक से ही फूलों का रस लेकर आती है अगर फूल चते से दूर हो इसी तरह से अगर बाग दूर हो और वो च्छता इनके बहुत दूर हो तो वो पेट हिला हिला कर दूसरी किसम का रक्स करती है यानि दो तरह की अगर नजदीक हो तो अलग किसम का अगर दूर हो तो पेट हिला हिला कर रक्स करती है तो जो घर में बहने होती है उनकी जो गरेल की दूरी और सिमत का पता चलता है इसी रक्स से जाने के जब ये पेट हिला हिला कर नाचती है तो मक्यू को पता चलता है ये दूर से फूलों का रस लेकर आई जब ये दूसरे किसम का रक्स कर तो उनको पता चलता है ये नस्दीक से ही फूलों का रस लेकर आई है अब ये ब उनीए सव में आस्ट्रालिया के एक साइन्स दान ने इस बात का पता लगाया है कि मक्या, ये जो रस है किस तरह से अपने छहते में जो दूसरी मक्या होते हैं उनको किस तरह से आगह करती है कि हम कितनी दूरी से, कितने फास्ले से हम लोग ये जो रस है फूलों से लेकर आती है कितने दूरी से हम लेकर आती है इस बात का जो जानकारी जो है वो आस्ट्रेलिया के एक साइनस्दान जिसका नाम था कार्ल वान फ्रिच उसने लगाई उनीस अशवी में अब बहुत देर हो चुकी है फूलों का बाग दूर है आप शहद का लुटफ लीजिए मैं जरा रस की थेली बराओ अब चूंकि ये आकरी लाइन जो इन्होंने बताई कि अब बहुत देर चुके अपनी सारी आप भी थी सारी कहानी इसने बताई तो अब इसको बूलों का बाग जो है वो बहुत दूर है अब वहां से रस लेना है प्यारे बच्चों इस तरह से आपने समझ लिया है ये जो शहद है जो हमारे पास बोतल में आजाता है जो हम बड़े मज़ेब खाखा कर खाते किस तरह से ये शहद पाइदा होता है और जो कौन-कौन सी मक्या इसमें काम करती है किस तरह वो जिसे कहते हैं ना बहुत ही कारी गरी से और दिन रात लगातार महनत कोशिश करके किस तरह से वो शहद हमारे लिए तयार करती है अब है इसका हम सबसे पहले अलफाज माने आपके लिखिए उसे वो आप खुद ही जुम्ले इसके बनाएंगे बस्ती बस्ती हो गया आबादी या घर भी कह सकते हैं खांदान भी आबादी मलिका जो मैंने बताया मा इनकी यहां पर हम लिखेंगे रानी मलिका रानी उसके बाद है छहता खायू जिसे कहते हैं छहता शहद की मक्यूं का गर की क्यूं का गर ठीक है अब आपने यह समझ लिया यह जो शहद की मक्य जो है और यह आप भी दिया ने कि अपनी ही कहानी इस शहद की मक्यूं ने बताई अब है मुक्तसर जवाब लिखिए छहते में किस कदर मक्या होती है हाजी छहते में सेंकडू हजार उताद में मक्या होती है छहते में कितनी तरह की मक्या होती है छहते में तीन तरह की मक्या होती है सबसे पहले रानी मक्ही नर मक्ही और मादा मक्ही रानी मक्ही का क्या काम होता है रानी मक्ही का काम सिर्फ और सिर्फ अंडे देना होता है रानी मक्ही कितनी देर तक जिन्दा रहती है रानी मक्ही दो तीन साल तक जिन्दा रहती है शहद की मक्हीयां शहद कहां जमा कर दिये शहद की मक्या शहद चहते के खानों में जमा करती है नर मक्यों को दूसरी मक्या क्यूं हकारत की नजर से देखती है दूसरी मक्या ने मादा मक्या क्यूंकि नर मक्या कोई काम ही नहीं करती है वो दिन भर पड़ी रहती है वो काम नकमियो नाकारा होती है इसलिए उनको मादान मक्या हिकारत की नजर से देखती है यानिकि नफॱत की नजर से यानि वो कोई काम ही नहीं नहीं करती है आम शयतकी मक्यो रानी मक्यो क्या फारक है यह जो डंक मारती है उसमें क्या फारक है रानी मक्ही और इसमें आम मक्ही का जो होता है डंक वो मुसीदा होता है मगर कांटेदार होता है जब कि रानी मक्ही का डंक जो होता है वो मुड़ा हुआ मगर कांटू के बगैर होता है डंक मार कर शहद की मक्ही की क्यों मौत हो जाती है हाँ जी क्यों कि जो शहद की मक्ही होती है उस वो अपना डंक जब निकालती है कांटा जब बाहर निकालती है जो उसके अंदर के आइजा होते हैं इंटरनल पार्ट्स जो उसके बाड़ी में होते हैं जिसम में होते हैं जब वो उसको जोर लगाती है तो अंदर के सारे आज़ा उसके तूट जाते जिसकी वज़े से उसकी मौत होती है दूसरी मक्यों को फूलों की दूरी और सिम्मत की आगाई देने के लिए शायद की मक्या क्या करती है दूसरी मक्यों को पूलों की दूरी और सिम्मत की आगए देने के लिए शाहद की मक्यां रक्स करती है नाच करती है खास खिसम का नाच इन बातों की जानकरी कि साइन्सदान को कब हुई थी हाँ इन बातों की जानक्यारी आस्ट्रेलिया की साइंसदान कालवान फ्रिंच को उननीस सब इसी में कोई थी तो इस तरह से हमारा ये मौज़ू ये सबग खत्म हो गया तो जो हमने पड़ा आज शहद की मक्की अब एक हाली जगों को पूर कीजिए मैं तो हूँ बहुत छोटी लेकिन बड़े काम की चीज हूँ इसलिए इतना मीठा और इतना मुफीद शहद पैदा होता है लोग मुझे पसंद करें या ना करें लेकिन शहद को सब पसंद करते हैं मलका हमारी मा है हम इसका बड़ा ख्यार रखते हैं